अक्सर इस stroke के पेशेंट में, लकवे के पेशेंट में देखा जाता है कि जितने ऐसे लकवे के पेशेंट हैं वो अपने आप को कहीं ना कहीं सामाजिक तौर पे, एक सोशल तौर पर बहुत आइसोलेट कर लेते हैं, बहुत एकांत में चले जाते हैं। यह साथ में आपने एक चीज़ और नोटिस की होगी कि उनके जो ऐसे बर्ताव है, उनकी जो पर्सनालिटी है, उनका जो व्यक्तित्व है, वो भी कहीं ना कहीं stroke में बदल जाता है। तो किस तरह की ऐसी चीज़ें हैं जिससे वो अपने सोशल आइसोलेशन में या जो बिहेवियर ऐसे उनका बदला है उसमें बदलाव ला सकते हैं, उसमें कमी ला सकते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद Kashif और आज की इस वीडियो के ज़रिए हम बात करेंगे कुछ इन्हीं पॉइंट्स के बारे में। तो समझिए कि सबसे पहले होता क्या है कि stroke के बाद में जब किसी भी stroke के पेशेंट में जो मूवमेंट है वो कम हो जाते हैं या उनकी जो एक चीज़ें हैं कि वो सही से कर नहीं पा रहे हैं, वो अपनी डेली की जो ऐसे रूटीन वाली चीज़ें हैं, जो मूवमेंट है वो नहीं कर पा रहे हैं, तो उसकी वजह से वो अपने आप को बहुत ऐसे के बाउंडेड मानने लगते हैं, बहुत ज़्यादा ऐसे डिप्रेस फील करने लगते हैं, स्ट्रेस में फ़ील करने लगते हैं या एक एक अकेलापन सा महसूस करने लगते हैं। तो उन पेशेंट के लिए क्या ऐसी चीज़ें ज़रूरी हैं? देखिए, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, जितने ऐसे फैमिली मेम्बर्स देख रहे हैं या जो अपने आप में stroke के पेशेंट वीडियो को देख रहे हैं, वो सारे पेशेंट ऐसे कोशिश करेंगे या उनके फैमिली मेम्बर कोशिश करेंगे कि एक आप अपनी जो फैमिली ऐसे एनवायरनमेंट है उसको बेहतर रखने की कोशिश करें, क्योंकि जितना ऐसे पॉजिटिव आपका फैमिली एनवायरनमेंट होगा, आपका घरेलू एक जो एक एनवायरनमेंट है वो अच्छा होगा, उतना ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट पेशेंट की पर्सनालिटी के ऊपर पड़ेगा, उतना अच्छा इम्पैक्ट जो है, जो प्रभाव है उस stroke के पेशेंट के ऊपर भी पड़ेगा। तो यहाँ मायने रखता है कि आपकी फैमिली का माहौल किस तरह से है। उसके बाद में जो चीज़ें हैं, मान लिया कि जो भी फिज़िकल एक्टिविटी है, देखिए फिज़िकल एक्टिविटी ही क्योंकि उनकी बहुत ज़्यादा ऐसे लिमिटाइज्ड हो गई है, बहुत ज़्यादा कम हो गई है, तो जितने ऐसे पेशेंट हैं या केयर गिवर्स हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं, कोशिश करेंगे कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा थोड़ा फिज़िकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व करें, ताकि उनका जो एक मोरल है वो अप हो जाए, ताकि उनकी जो पर्सनालिटी एनहेंसमेंट वाली चीज़ें हैं, ताकि उनका जो अपना एक एक चीज़ों में इन्वॉल्व होने वाला एक जो कैरेक्टर होता है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ जाए। अब ये सा, ये दोनों चीज़ें मान लिया कि जब होती हैं तो पेशेंट का अपने आप में एक पोटेंशियल बूस्ट होता है चीज़ों में इन्वॉल्व होने के लिए। साथ में आप कुछ फैमिली में ऐसे इंडोर गेम्स प्ले कर सकते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिससे आप बहुत ऐसे अच्छा महसूस करें, वो पॉजिटिव चीज़ें, या कुछ ऐसे जो आपको बहुत ज़्यादा एंटरटेनमेंट में बहुत ज़्यादा ऐसे पसंद हो, चाहे वो कोई कॉमेडी शो हो या इस तरह कोई फैमिली शो हो, तो आप वो चीज़ें देख के भी अपने आप को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रख सकते हैं। जो सोशल आइसोलेशन है उससे दूर रह सकते हैं, जो एक Behavioural Changes है उसमें भी बदलाव ला सकते हैं। साथ में जो दवाइयाँ आपको दी गई हैं, अगर आप किसी तरह के मूड डिसऑर्डर से पहले से ग्रसित हैं, पहले से परेशान हैं, तो वो दवाइयाँ अपनी जितना हो सकता है आप रेगुलर रखें। साथ में कोशिश करेंगे अगर आपके आसपास कोई पार्क हो या इस तरह के आप जा सकते हो किसी खुले माहौल में, तो जितने ऐसे पेशेंट हैं मैं उन्हें व्यक्तिगत तौर पे कहना चाहूँगा कि आप अपनी आउटिंग को थोड़ा सा बनाइए, या फैमिली मेम्बर्स को मैं कहना चाहूँगा कि अपने पेशेंट को थोड़ा आउटिंग करवाइए ताकि उनका सोशल इंटरेक्शन जो है वो बढ़ जाए, वो दूसरे लोगों के साथ में बातचीत करना शुरू करें। क्योंकि ह्यूमन जो है वो एक सोशल एनिमल है, उसके लिए बात करना, लोगों के साथ में इंटरेक्ट करना वो बेहद ज़रूरी है, बेहद ज़्यादा मायने रखता। तो जितने ऐसे पेशेंट हैं stroke के, अगर वो चाहते हैं या उनकी फैमिलीज़ चाहती हैं कि हमारा पेशेंट थोड़ा सा मूड अच्छा रहे, पॉजिटिव रहे, उनका जो पोटेंशियल है, उनका जो मोरल है वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहे, तो वो कोशिश करेंगे जितने ऐसे मैंने पॉइंट्स बताए हैं उन पर वो थोड़ा सा काम करना शुरू करें। साथ में जो भी ऐसे पेशेंट के खान पान वाली चीज़ें हैं थोड़ा उनके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए कि आपको अच्छा खाना खाना है तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपको ऐसा खाना खाना है जो बहुत ज़्यादा अनहेल्दी हो आपके लिए, बहुत ज़्यादा नमक वाला खाना हो, बहुत ज़्यादा तेल घी वाला ऐसे खाना हो। कोशिश करिए जितना हो सकता है इस तरह के खानों से बचिए। जब आप इस तरह के खानों से बचते हैं, जब इस तरह की चीज़ों से आप बचते हैं, तो आप इनको करने से, इनसे बचने से बल्कि मुझे कहना चाहिए, आप अच्छा फ़ील करते हैं। अच्छा फ़ील करने से जो आपका एक सोशल आइसोलेशन है, जो आपके व्यक्तिगत ऐसे चीज़ों में बदलाव हुआ है, आपका जो मूड ऐसे बदला है, उसमें बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क देखने के लिए मिलेगा। साथ में कुछ आजकल जो चीज़ें हैं, ऑक्यूपेशनल थेरेपी है, आप उसमें जा सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको आपके मूड को कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव वे में लेके जाएंगे। मैं समझता हूँ कि आज इस वीडियो के ज़रिए जो चीज़ें मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो आपको समझ में आई होंगी। फिर भी कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर पे हमें कॉल भी कर सकते हैं। धन्यवाद।